हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज भी मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूँ, जो है पेटीकोट को लेके। फ्रेंड्स, हम सभी के पास petticoats होते हैं, नए पुराने, कई ऐसे होते हैं जो मतलब यूज़ हम नहीं करते हैं, पुराने से हो जाते हैं, कलर फेड हो जाता है। तो उन सबको ना आज हम बहुत अच्छी तरीके से यूज़ करेंगे। अगर नया भी है ना तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आज की जो टिप्स है ना, जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, उसमें आपको कोई कटिंग नहीं करनी है, कोई भी आपको सिलाई नहीं करनी है। तो आप बेफिक्र होके ना आप इन petticoats को यूज़ कर सकते हो, चाहे नए हो चाहे पुराने हो। और इन पेटीकोट का इस्तेमाल ना आज हम कई तरीक़ों से करेंगे। एज ए कवर करेंगे, एज ए ऑर्गेनाइज़र करेंगे, एज ए मतलब जैसे कि बैठने के लिए हम इससे चीज़ें बना सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आज मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। टोटल फाइव यूज़र्स मैं आज आपको बताऊंगी। आपको कौन सा वाला अच्छा लगा ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक भी ज़रूर करिएगा। और इससे पहले भी मैंने वीडियो शेयर की हुई है दुपट्टे को लेके, पुराने नाइटीज़ को लेके, सॉक्स को लेके, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अगर आपने नहीं देखी है तो लास्ट वीडियोस भी ज़रूर देखिएगा, आपको कुछ ना कुछ उसमें आइडियाज़ ज़रूर पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, आपका जो पेटीकोट है आपको उसको ले लेना है और उसको इस तरीके से बांध देना है। उल्टा करेंगे, उल्टा करके आपको इस तरीके से इसको गठान लगा लेना है। आप चाहो तो गठान लगा दो किसी डोरी से, या फिर ना कोई रबर बैंड जो हम बालों में लगाते हैं मोटा वाला, उससे भी आप इसको इस तरीके से बांध सकते हो। और ये बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र है, बहुत ही अच्छा लगता है, आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हो। तो ये देखिए, मैंने इसे इस तरीके से बांध दिया है। अब चलिए देखते हैं कि इसका यूज़ हम कहाँ करने वाले हैं। अब इसको पहले आप सीधा कर लीजिए, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, हम सभी के घरों में ना गैस सिलेंडर होता है। अगर आपका घर बड़ा है तो आप इसे किसी कोने में रख सकते हो, बट अगर आपका घर छोटा है और ये सिलेंडर आपने रखा है, ज़्यादा कहीं स्पेस है नहीं, तो देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो आप क्या कर सकते हो, इस तरीके से ना पेटीकोट से कवर बना के इसको ढक सकते हो। आप देख सकते हो कुछ भी नहीं करना है, बस गठान लगानी है और इस तरीके से कर देना है। उसके बाद आप इसे रखोगे ना तो ये देखने में भद्दा नहीं लगेगा और अच्छा ही लगता है। इसके अलावा आप इसको डेकोरेट भी कर सकते हो। अगर आपको इसको एज ए डेकोरेशन यूज़ करना है तो आप एक कोई भी कार्डबोर्ड रख लो या कोई प्लेट रख लो कलरफुल वाला, और इस तरीके से आप उसमें, जैसे कि मैंने तो ये कप रख के टेम्परेरी दिखाया, आप इस पर फ्लावर पॉट रख सकते हो। किसी भी ड्राइंग रूम में भी आप रखोगे ना तो भी ये बहुत सुंदर लगेगा। आइडिया कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। चलिए देखते हैं अगली वाली टिप्स कौन सी है। ये सारी टिप्स फ्रेंड्स बहुत अच्छी है, काम की है, इसमें कोई मेहनत भी नहीं है। बस अगर आपके पास पुराना पेटीकोट है तो आप इस तरीके से उसे इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अब अगली टिप्स के लिए देखिए सेम वही करना है हमें। इस तरीके से जहाँ डोरी बांधते हैं ना, उसे हमें इस तरीके से पहले एकदम टाइट कर लेना है अच्छी तरीके से। और जैसे मैंने कहा आप डोरी बांध भी सकते हो और चाहो तो आप जो रबर होता है ना उसे भी आप बहुत ज़्यादा मजबूती से लगा सकते हो। और ये ना बहुत ही अच्छा हम एक टूल बनाएंगे, टूल कह सकते हो या फिर आप एक बहुत अच्छा सा बैठने का बना सकते हो। देखिए कैसे मैं बनाती हूँ इसे, ठीक है। अब इसे हम कर लेंगे फ्रेंड्स, उल्टा कर लेते हैं। उल्टा करके कुछ इस तरीके से हमें फैला देना है। ये जो हमने गठान लगाई है ना, ये इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए आपको देख के ज़्यादा समझ में आ रहा होगा। उसके बाद अब इसका सबसे अच्छा यूज़ ये है कि जितने भी आपके घर में पुराने कपड़े हैं, जो कपड़े आप नहीं पहन रहे हो, जगह नहीं है रखने के लिए, तो उन सारे कपड़ों को आपको इसके अंदर पहले रखना है। आप सोच रहे होंगे इसमें रखने से कैसे क्या बनेगा, तो अभी आप देखते जाइए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अब जैसे कि मैंने ये ब्लैंकेट ले लिया है और इस ब्लैंकेट को, हाँ एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, आप जो भी चीज़ रखें ना उसे इस तरीके से राउंड में रखिएगा। हर चीज़ को आराम से गोला बना बना के रखिएगा जिससे ये राउंड शेप में आ जाए, ठीक है। तो देखिए जो भी पुरानी टी शर्ट हो, सूट हो, दुपट्टे हो, बेडशीट्स हो, जो भी आप नहीं पहनते हो ना, सबको इस तरीके से रख लो अच्छी तरीके से। और ऊपर में ना आप एक कोई भी पिलो रख लीजिएगा जिससे इसको एक बेस मिल जाए, ठीक है। अब ये देखिए इसको हमें इस तरीके से अच्छे से इकट्ठा करके, अच्छा ये ऊंचाई आप अपने हिसाब से कर सकते हो, मोटा अपने हिसाब से कर सकते हो, भर जितना आपको बनाना है। मैं आपको बेसिक सा आइडिया दे रही हूँ। और उसके बाद आपको ना यहाँ पे फिर रबर लगा लेना है या फिर किसी भी डोरी से आप इसे बांध दीजिए। और बांधने के बाद आप इसको इस तरीके से डिज़ाइन दे दीजिए। ये देखिए कितना अच्छा सा हमारा बच्चों के बैठने के लिए रेडी हो जाता है। कमरे में आप रखोगे ना तो ये और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। अब आप लंबाई और थोड़ा और इसको मोटा बनाओगे तो ये और लंबा थोड़ा सा हो जाएगा तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। बट चुनरी देख, डिज़ाइन देखिए कितना सुंदर लगता है। तो इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। चलिए देखते हैं हमारा दूसरा तीसरा आइडिया कौन सा है। इसको भी आपको क्या करना है, ये वाला आइडिया भी ट्राई करने के लिए सबसे पहले आपको जो ऊपर का पोर्शन है डोरी वाला, वहाँ पे आप रबर लगा दीजिए या फिर बांध दीजिए, ठीक है। अब आप इसके बाद ना इसको क्या करना है, जो भी हमारे घरों में पुराने ब्लैंकेट्स होते हैं, अब जैसे कि अभी सीज़न तो जा भी रहा है और कई ऐसे पतले जो ब्लैंकेट्स होते हैं उन्हें हम आ, जब एसी वगैरह चलाते हैं तो निकालते भी हैं, तो उसे अंदर की तरफ स्टोर ना कर, मतलब किसी ऐसी जगह स्टोर ना करें जहाँ हमें निकालने में प्रॉब्लम हो। तो क्यों ना आप इस इन जो petticoats होते हैं उनका इस्तेमाल करें एज ए ऑर्गेनाइज़र। तो ऑर्गेनाइज़र तो ये हमारा हो ही जाएगा, लेकिन आप देखोगे ना एक बहुत ही अच्छा बेहतरीन मसनंद भी बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से जब आप बनाओगे ना तो ये बहुत सुंदर मसनंद रेडी हो जाता है। और कभी आपके घर में बहुत सारे गेस्ट आए या पिलो नहीं है तो आप इस तरीके से ना मसनंद बना के ना इसको यूज़ भी कर सकते हो। किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने ये पेटीकोट से बनाया है। और बाकी जैसा मैंने कहा, आप अपने हिसाब से अच्छी अच्छी डोरियाँ को डिज़ाइन कर सकते हो। मोटा पतला आप अपने हिसाब से जितना मोटा आपको चाहिए उतना मोटा आप अच्छे से इसको क्लीन करके मतलब बना सकते हो फिनिशिंग के साथ। और मुझे आई होप आप लोग मुझसे अच्छा ही बनाओगे। मैंने बस आपको बेसिक सा आइडिया दिया है और इस तरीके से आप ना मुझसे भी ज़्यादा अच्छा और बेहतरीन इस तरीके से बना सकोगे। तो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। अगला देखिए सिंपल सा हमें लेना है और इस तरीके से फोल्ड करना है और ये हमारे सिंपल से प्लेन कुशन्स रेडी हो जाएंगे। हमें कभी-कभी अपने रूम को सिंपल एंड सुंदर डेकोरेट करना होता है, तो आपके जितने कलरफुल petticoats हैं आप इस तरीके से बना के सेफ्टी पिन लगा के बहुत अच्छे से अपने बेड को या फिर अपने कुछ अपने सोफे को डेकोरेट कर सकते हो। Colourful red blue green yellow तो बहुत सुंदर लगता है। तो ये वाला ट्राई आप कभी कर सकते हो, कोई फेस्टिवल्स आए, आपको कुछ भी करने का मन नहीं है और रूम को अच्छा भी दिखाना है तो आप इस तरीके से कलरफुल पिलोज़ भी रेडी कर सकते हो। सिर्फ आपको पीछे सेफ्टी पिन लगा के उसको टाई अप मतलब बांध देना है, ठीक है। अब देखिए ये ये स्टूल था मेरे घर, ये कितना गंदा लग रहा है देखने में। तो आप इस तरीके से ना पेटीकोट से इस तरीके से कवर भी बना सकते हो और इसको जैसे पुराना रहे ना तो आप इस तरीके से कटिंग करके बहुत अच्छा सा कवर बना सकते हो। तो इस तरीके के कुछ आइडियाज़ थे जो मैंने आज आपके साथ शेयर किए हुए हैं। और ये देखिए मैंने पुराने पिलोज़ मतलब पुराने दुपट्टे से ये वाला बनाया हुआ है। लास्ट वीडियो आप स्किप मत करिएगा, जिसमें मैंने दुपट्टे का यूज़ बताया हुआ है। और इस तरीके से देखिए सिंपल सिंपल चीज़ों से आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हो। तो आई होप आज की वीडियो भी आपके लिए हेल्पफुल होगी। हेल्पफुल लगे तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलिए। And thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.